और अब खबर यूपी के शावस्ती से है जहां सिर्सी और थानक शेत्र में भारत नेपाल सीमा पर गस्त के दुरान SSB और पुलिस की संयूग टीम ने एक चरस तसकर को दबोश लिया है इसकी तलाशी में पुलिस को करोडो रुपे कीमत की 4 किलो चरस बरामद हुई है जानकारी के मताबिक SSB निरिक्षक भरत भूशन और राजपुर पुलिस चौकी प्रभारी किसले मिश्र अपनी अपनी टीमों के साथ गस्त पर थे और इसे दुरार मुक्बिर से सूचना मिली कि एक यूवक नेपाल से चरस लेकर भारती सीमा में प्रवेश करने के फिराक में है इसके बाद गस्ती टीम ने संभावित रास्तों पर नाकाबंदी कर आरोपी को गरफतार कर लिया है आरोपी की पहचान भिंगा कोतवाले शेत्र के जानकी नगर गाउनिवासी राम समुझ के रूप में हुई है और फिलाल आरोपी से खिलाफ केस दर्श करके पूरी जाच परताल शुरू कर दी है